हेलो दोस्तों, हमारे चैनल AmritCoachingcentre में आप सभी का स्वागत है। हर रोज़ की तरह आज भी एक नए टॉपिक के साथ और एक नए जानकारी के साथ आए हैं और आज का हमारा टॉपिक है how to speak English with kids, बच्चों के साथ अंग्रेजी कैसे बोलें। आज का हमारा टॉपिक है कि बच्चों के साथ अंग्रेजी कैसे बोलें। जैसे हम घर में रहते हैं, घर में छोटे-छोटे बच्चे रहते हैं, तो उनके साथ किस तरीके से जो हम बात करते हैं तो अंग्रेजी में किस तरीके से बोलना चाहिए, तो उन्हीं ढेर सारी जानकारी के साथ आए हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, पसंद आए तो लाइक कीजिए और इस तरह की ढेर सारी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑल पर कीजिए ताकि सभी नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। तो देखते हैं इस वीडियो में बच्चों के साथ किस तरीके से बोला जाता है। इसे कभी बच्चा जो होता है इधर उधर चलता रहता है, बैठता नहीं, मानता नहीं, तो उसको कैसे बोलते हैं, can't you sit still at one place, क्या आप एक जगह पर नहीं बैठ सकते हैं। Can't you sit still at one place, क्या आप एक जगह पर नहीं बैठ सकते हैं। उसके बाद फिर बोलते हैं स्टैंड स्टिल डोंट मूव, खड़े रहो हिलो मत। स्टैंड स्टिल यानी खड़े रहो, डोंट मूव हिलो मत। अब बच्चा कभी-कभी जो है मोबाइल पर गेम खेलने लगता है, कुछ और करने लगता है, तो क्या बोलते हैं, stop playing on mobile, mobile पर खेलना बंद करो। Stop playing on mobile, mobile पर खेलना बंद करो। Stop playing games on mobile, mobile पर गेम खेलना बंद करो। Stop playing games on mobile, mobile पर गेम खेलना बंद करो। स्टॉप वॉचिंग टीवी, टीवी को देखना बंद करो। जब बच्चे लोग टीवी देखते हैं फिर कहते हैं टीवी बंद कर दो, मत देखो, तो उसके लिए स्टॉप वॉचिंग टीवी, टीवी देखना बंद करो। स्टॉप वॉचिंग कार्टून, कार्टून देखना बंद करो। जब बच्चे लोग कभी-कभी ज़्यादा मोबाइल में कार्टून में बिजी हो जाते हैं, देखने लगते हैं, तो हम लोग क्या बोलते हैं कि बंद करो, कार्टून मत देखो। तो स्टॉप वॉचिंग कार्टून, कार्टून देखना बंद करो। फिर उसके बाद जब सुबह बच्चे उठते हैं तो उनको हम लोग बोलते हैं ना, ब्रश कर लो, ब्रश योर टीथ प्रॉपरली, अपने दांत अच्छे से साफ करो। ब्रश योर टीथ प्रॉपरली, अपने दांत अच्छे से साफ करो। पुट ऑन योर क्लॉथ्स, अपने कपड़े पहन लो, यानी कपड़ा पहनने के लिए बोलते हैं पुट ऑन योर क्लॉथ्स, अपने कपड़े पहन लो। तो इस तरीके से हम लोग जो हर बात बच्चे से कहते हैं हिंदी में, उसको अंग्रेजी में कैसे हम लोग बोले ताकि बच्चा को भी सीख मिल जाए, बच्चा भी सीख जाए और साथ ही साथ आप लोग भी सीख जाए।
पुट ऑन योर शूज, अपने जूते पहन लो। जैसे बोलते हैं ना कपड़े पहन लो, जूते पहन लो, तो पुट ऑन योर शूज, अपने जूते पहन लो। टेक ऑफ योर शूज, अपने जूते उतार दो। जूता देखिए पहनने के लिए पुट ऑन का उपयोग होता है और उतारने के लिए take off. Take off your shoes, अपने जूते उतार दो, यानी अपने जूते उतार लो। टेक ऑफ योर क्लॉथ्स, अपने कपड़े उतार दो। टेक ऑफ योर क्लॉथ्स, अपने कपड़े उतार दो। टाई योर शूज लेसेस, अपने जूतों की लेस बांध दो। जब जूता पहनते हैं तो बोलते हैं ना, जो उसमें फीता लगा रहता है उसको बांधने के लिए बोलते हैं, तो टाई योर शूज लेसेस, अपने जूतों की लेस बांध लो। फिनिश योर फूड क्विकली, अपना भोजन जल्दी समाप्त करो। जैसे खाना जब बच्चे लोग खाते हैं तो काफ़ी समय बिता देते हैं, कुछ और कार्य में बिजी रहते हैं, कुछ और देखते हैं, तो फिर उनको बोलते हैं जल्दी जल्दी खाओ। तो फिनिश योर फूड क्विकली, अपना भोजन जल्दी समाप्त करो। It is good for your health, जैसे किसी चीज़ को हम बच्चे को समझाते हैं, बोलते हैं या तुम्हारे स्वास्थ्य के लिए अच्छा है, तो it is good for your health, यह आपकी हेल्थ के लिए अच्छा है। डोंट बाइट योर नेल्स, जब बच्चे लोग अपने नाखून को काटते हैं दांतों से, वहाँ बोलते हैं डोंट बाइट योर नेल्स, तो अपने नाखून मत चबाओ, यानी अपने नाखून मत काटो। तो डोंट बाइट योर नेल्स, अपने नाखून मत काटो या चबाओ। Don't put your finger into your mouth, अपनी उंगली मुंह में मत डालो। जैसे कभी-कभी बच्चे लोग अपनी उंगली को मुंह में डालते रहते हैं तो हम लोग बार-बार मना करते हैं कि अपनी उंगली मुंह में मत डालो, तो don't put your finger into your mouth, अपनी उंगली मुंह में मत डालो। तो इस तरीके से आप लोग बोल सकते हैं। चेंज योर क्लॉथ, जब बच्चे लोग स्कूल से आते हैं तो हम लोग बोलते हैं अपने कपड़े बदल लो या ड्रेस बदल लो, तो चेंज योर क्लॉथ, ड्रेस बदलने के लिए चेंज योर ड्रेस भी लगा सकते हैं, अपने कपड़े बदल लो। कंप्लीट योर होमवर्क, अपना होमवर्क पूरा करो। जब कोई स्कूल का या कहीं कोचिंग का, ट्यूशन का जो होमवर्क मिल, मिलता है तो उसके लिए बोलते हैं ना अपना काम पूरा करो, तो कंप्लीट योर होमवर्क, अपना होमवर्क पूरा करो। Don't tear a pages, don't tear the pages of your notebook, अपनी नोटबुक से पेजेस मत फाड़ो। बच्चे लोग ज़्यादातर अपनी जो नोटबुक होती है उसके पेज निकालते रहते हैं, तो उसके लिए बोलते हैं हम डोंट टीयर, टीयर मतलब फाड़ना होता है, don't tear the pages of your notebook, अपनी नोटबुक के पेजेस मत फाड़ो। डोंट मेक अ नॉइज, हल्ला मत करो। बच्चे लोग जब ज़्यादा शोर मचाते हैं तो क्या बोलते हैं, डोंट मेक अ नॉइज, शोर मत करो या हल्ला मत करो। डोंट मेक अ क्वेरल, झगड़ा मत करो।
Don't make a quarrel, झगड़ा मत करो। Don't be a shy, शर्माओ मत। जब कोई बच्चा शर्माता है, यानी हम लोग जब आपस में बात करते हैं तो बच्चे लोग बहुत बोलते हैं, लेकिन कोई दूसरा आता है तो नहीं बोल पाते हैं। तो डोंट बी अ शाई, शर्माओ मत। Don't drag your feet, अपने पैरों को मत घसीटो। जब बच्चे लोग या कोई घसीट के पैर चलता है तो वहाँ पे डोंट ड्रैग योर फीट, अपने पैरों को मत घसीटो। डोंट ड्रैग योर नीज, जब कोई बच्चा अपने घुटनों के बल से चलता है घसीटते हुए तो डोंट ड्रैग योर नीज, अपने घुटने को मत घसीटो। डोंट ड्रैग चेयर, कुर्सी मत घसीटो। जैसे कभी कोई बच्चा कुछ छेड़ता है या कुछ गलत करता है तो क्या बोलते हैं? डोंट टच इट, इसे मत छेड़ो। डोंट टच इट, इसे मत छेड़ो। डोंट टच माई मोबाइल, मेरे मोबाइल को मत छेड़ो। डोंट टच माई मोबाइल, मेरे मोबाइल को मत छेड़ो। Don't touch the TV, TV को मत छेड़ो। Don't touch the TV, TV को मत छेड़ो। Don't touch the laptop, laptop को मत छेड़ो। Keep your book in your bag, अपनी किताब अपने बैग में रखो। जैसे किताब इधर उधर बच्चे लोग ज़्यादा बिखेर देते हैं तो बोलते हैं ना अपनी किताब सब उठाकर बैग में रख लो। तो keep your book in your bag, अपनी किताब अपने बैग में रखो। Keep your shoes in the shoe rack, जो एक शू रैक होता है ना जहाँ पे जूते चप्पल हम लोग रखते हैं, एक बना रहता है, तो वहाँ पे रखने के लिए बोलते हैं, तो अपने जूते को शू रैक में रखो। Keep your shoes in in the shoe rack, keep your shoes in the shoe rack, अपने जूते को शू रैक में रखो। डोंट डेयर टू क्राई, रोना मत। जैसे बोलते हैं नहीं बच्चे लोग को हम डांट देते हैं, कभी बोलते हैं रो मत या रोना मत, तो यहाँ पे है डोंट डेयर टू क्राई, रोना मत। नॉट एट ऑल, बिल्कुल नहीं। जैसे कोई चीज़ हम हमसे बच्चे मांगते हैं तो हम बोलते हैं बिल्कुल नहीं, या कुछ करता है तो बिल्कुल नहीं ऐसा करना, तो वहाँ के लिए बोलते हैं नॉट एट ऑल, बिल्कुल नहीं या हरगिज नहीं। नॉट अ शिप, हम कुछ पी रहे होते हैं तो वहाँ के लिए बोलते हैं बच्चे लोग तो थोड़ा सा दे दो, तो वहाँ के लिए बोलते हैं एक घूंट भी नहीं मिलेगा, तो नॉट अ शिप, एक घूंट भी नहीं। तो इस तरीके से आप लोग बहुत आसान तरीके से अपने घरों में बोल सकते हैं बच्चों के साथ, ताकि बच्चों को भी आ सके आसानी आसानी से अंग्रेजी बोलना। नोट अ बाइट, जैसे कुछ चीज़ हम लोग खाते रहते हैं तो रोटी हो गया या और कोई चीज़ होता है तो बोलते हैं ना बच्चे लोग थोड़ा सा दे दो थोड़ा और, तो यहाँ पे है नोट बीट आ नोट अ बीट, एक टुकड़ा भी नहीं, यानी नोट अ बीट, एक टुकड़ा भी नहीं। डोंट बी हेस्टी, जल्दबाजी मत करो। जैसे बच्चे लोग कभी कभी कुछ काम करने के लिए बहुत उत्सुक होते हैं, बहुत जल्दबाजी करते हैं, तो डोंट बी हेस्टी, जल्दबाजी मत करो। डोंट टॉक नॉनसेंस, गलत बात मत करो। बच्चे लोग ज़्यादातर उल्टा पुल्टा बोलते रहते हैं, तो उसके लिए बोलते हैं ना, डोंट टॉक नॉनसेंस, गलत बात मत करो। डोंट मेक एक्सक्यूजेज, बहाने मत बनाओ। कोई काम करने के लिए जब बच्चे लोग मना करते हैं या कोई और मना करता है तो क्या बोलते हैं, बहाने मत बनाओ, काम करो। डोंट मेक एक्सक्यूजेज, बहाने मत बनाओ। डोंट अनाई मी, मुझे मत सताओ। जैसे बच्चे लोग तंग ज़्यादा करते हैं तो क्या बोलते हैं, मुझे तंग मत करो या मुझे मत सताओ। डोंट अनाई मी, मुझे मत सताओ। डोंट मेक मी हंग्री, मुझे गुस्सा मत दिलाओ। कभी कभी बच्चे लोग ज़्यादा गुस्सा दिलाते हैं ना, कुछ ऐसा करते हैं गुस्सा आता है, तो बोलते हैं कि डोंट मेक मी एंग्री, मुझे गुस्सा मत दिलाओ। डोंट बी अनाइड, गुस्सा मत होइए। जब कोई गुस्सा होता है, बच्चा क्रोधित होता है, गुस्सा करता है, तो वहाँ के लिए बोलते हैं डोंट बी अनाइड, गुस्सा मत होइए। डोंट बॉदर मी, मुझे परेशान मत करो या मुझे तंग मत करो। डोंट बॉदर मी, मुझे परेशान मत करो। डोंट डिस्टर्ब मी, मुझे परेशान मत करो। डोंट डिस्टर्ब मी, मुझे परेशान मत करो। डोंट टीज मी, मुझे परेशान मत करो। डोंट टीज मी, मुझे परेशान मत करो। डोंट ट्रबल मी, मुझे परेशान मत करो। डोंट ट्रबल मी, मुझे परेशान मत करो। तो परेशान करने वाला जो होता है वर्ड बहुत कई है, तो हर एक चीज़ का वर्ड जो होता है कई होते हैं। तो इस तरीके से आप लोग बोलिए ताकि बच्चों को भी सीख मिल जाए और साथ ही साथ आप लोग भी सीख जाए। डोंट आर्ग्यू विथ मी, मुझसे बहस मत करो। जैसे बहस करते हैं बच्चे लोग, ज़्यादा बोलते हैं तो क्या बोलते हैं, मुझसे बहस मत करो। Don't argue with me. Better you complete your homework right away or else, अच्छा होगा कि अभी अपना होमवर्क पूरा कर लो वरना, जैसे होता है ना, एल्स का मतलब होता है वरना। कभी कभी हम लोग बोलते हैं कि बच्चों को कि अपना होमवर्क काम कर लो नहीं तो अभी पीटेंगे या कुछ करेंगे, तो वरना इस तरीके से धमकी देते हैं। तो better you complete your homework right away or else, अच्छा होगा कि अभी अपना होमवर्क पूरा कर लो वरना। Better you switch off TV right away, अच्छा होगा कि टीवी अभी बंद कर दो। जैसे नहीं बोलते हम लोग टीवी अभी बंद करो, तो better you switch off TV right away, अच्छा होगा कि अभी टीवी अच्छा होगा कि टीवी अभी बंद कर दो। वॉश योर हैंड्स प्रॉपरली, अपना हाथ अच्छे से साफ कर लो। वॉश योर हैंड्स प्रॉपरली, अपना हाथ अच्छे से साफ कर लो। जब खाना खाने की बारी आती है तो बोलते हैं ना हम, अपना हाथ बढ़िया से धो के आओ। वॉश योर माउथ प्रॉपरली, अपना मुंह अच्छे से साफ कर लो। वॉश योर माउथ प्रॉपरली, अपना मुंह अच्छे से साफ कर लो। होल्ड द बुक प्रॉपरली, किताब को अच्छे से पकड़ो। होल्ड द बुक प्रॉपरली, किताब को अच्छे से पकड़ो। सिट स्टिल डोंट मूव, स्थिर बैठो हिलो मत। सिट स्टिल डोंट मूव, स्थिर बैठो हिलो मत। तो इस तरीके से आप लोगों ने ढेर सारे कन्वर्सेशन रोजाना बोलने के जो हमारा दिनचर्या में हम लोग यूज करते हैं, इस तरीके के आप लोगों ने इतना वर्ड बहुत आसान तरीके से सीखा। उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आई होगी और अपने बच्चों को भी इस तरीके से बोल बोल कर उनको भी सिखाइए, साथ ही साथ आप भी सीखिए, ताकि आपके आने वाले समय में सभी लोग को अच्छी जानकारी हो जाए, एक इंग्लिश की पकड़ हो जाए, ताकि आपको कोई समस्या नहीं हो। इस तरह की हम ढेर सारे कंटेंट बनाते रहते हैं, तो हमारे चैनल पर बने रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन को ऑल पर कीजिए, ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड करे आप तक आसानी से पहुंच सके। फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, एक नए जानकारी के साथ। बने रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए।